जैसे कोई कोई भी कोई कोई भी व्यक्ति अपने जीवन में अपना कर्तव्य, अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी भी पूरा करे और साथ में जो उसका उसकी आध्यात्मिक यात्रा भी हो उसको भी साथ में ले चलें, तो इसमें इसमें तो अच्छी बात है ना, इस, इसमें कोई बुराई की बात तो नहीं है।
बताइए सर।
पर शायद मेरे ख्याल में आप लोग आध्यात्म बेकार की चीजें इस, इस, ऐसे बोलते होंगे हाँ? या मेरी समझ की कमी है।
नहीं, नहीं, सही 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 कहा आपने।
नहीं, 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 हम नहीं, म- म- मुझे अध्यात्म पता ही नहीं है आजाद सर, बताइए क्या होता है, मैं जानना चाहता हूँ अध्यात्म के बारे में।
ओके। अध्यात्म मेरी समझ में एक व्यक्ति की अपनी चेतना को, जो जैसे उपनिषद में लिखा है ना, जैसे एक अंधकार से प्रकाश की ओर बढ़े, मृत्यु से अमृत की ओर बढ़े, ऐसे ऐसे ही करके अपने जीवन में थोड़ा प्रेम की यात्रा आगे बढ़े, थोड़ा करुणा की यात्रा आगे बढ़े।
अच्छा, अच्छा। प्रेम, प्रेम करना अध्यात्म है मतलब?
और मेरी समझ में प्रेम, करुणा, दया, क्षमा, ये अपने जो गुण है इनको विकसित करना आध्यात्म है मेरी समझ में।
तो कैसे करते हैं ये सब?
ये तो खुद अपनी समझ को थोड़ा आगे बढ़ाना भी चाहिए और साथ में थोड़ा कोई प्रैक्टिस।
हाँ, कैसे मतलब जानना चाह रहा था थोड़ा।
हम्म हम्म। मेरी समझ में जो जो व्यक्ति थोड़ा ध्यान की प्रैक्टिस करता है उसको ऑटोमेटिक।
नहीं, ध्यान तो पता ही नहीं कैसे करते हैं ध्यान सर।
ध्यान कैसे करते हैं, यही तो सबसे ज्यादा मसला है सर, दुनिया में ध्यान की इतनी ज्यादा टेक्निक।
हाँ, यही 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 वाला, हाँ, करते कैसे हैं ये ध्यान?
हाँ हाँ।
सबको करना चाहिए पता रहता है, करते कैसे हैं ये नहीं पता, ये थोड़ा सा एक बार बताइए ना।
ये मैं आपको अगर सुनना चाहते हैं तो शेयर करना चाहता हूँ।
हाँ हाँ बिल्कुल।
ये ऐसा नहीं कि आप कोई बड़े बड़े आश्रम में जाएँ, किसी को गुरु माने, कहीं पैसा ज्यादा खर्च करें तब ध्यान होगा, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म हम्म।
जैसे हम हमारी शरीर है, दिन भर थक जाता है, रात में सोना पड़ता है, ऐसे ही आज विज्ञान ने इतना ज्यादा चीज दे दिया कि हम अ, इतनी आसानी से जिंदगी जी जी पा रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
ये ये तो शरीर के लिए बाहरी बाहरी जो शरीर है, शरीर की आवश्यकता बहुत सारी आसान हो गई आज, है ना।
हम्म।
पर ये आज हम देखते हैं कि ये मन की बीमारी ज्यादा और बढ़ रही है, इसलिए थोड़ा बैलेंस करना चाहिए मेरी समझ में कि
मन की बीमारी को।
मन की बीमारी का बैलेंस नहीं, अगर हम साथ में ध्यान, करुणा और ये यात्रा भी साथ में एक साथ लेकर चलें तो जीवन और ज्यादा संतुलित बैलेंस होता है।
हम्म हम्म। हम्म।
मेरी अपने अनुभव भी ये है और यही संदेश देना चाहता हूँ।
अच्छा, मतलब साधना करनी चाहिए।
साधना का मतलब ऐसा नहीं कि आप एकदम से कोई मंत्र जपे, माला जपे, ऐसा कुछ नहीं है। अगर मेरी बा, बात आप पूछना चाहते हैं तो अपनी 24 आवर की जिंदगी में अपना सारा काम, अपना जिम्मेवारी पूरा करें, अपना जो करना है कर्तव्य पूरा करें और कुछ ऐसा टाइम निकालें कि उस टाइम चुपचाप आप कहीं शांत बैठें, ये अस्तित्व अपने आप अपना काम करेगा।
हम्म हम्म।
ऐसा नहीं कि आप ध्यान, हम क्या कर सकते हैं इतनी विराट अस्तित्व में, हम अपनी तरफ से कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ कुछ देर हम चुपचाप बैठे, इसी को मैं ध्यान कहता हूँ।
हम्म। मतलब ब्रह्म स्वरूप हो जाए, मतलब एकदम भाई अ अ, 18 प्लस कंटेंट है तो कोई भी अ, अंडर 18 है प्लीज स्क्रीन छो, स्ट्रीम छोड़ दीजिए भाई।
नहीं नाम,
हाँ सर।
हाँ, इसको कोई नाम देने की भी क्या जरूरत है, हम प्रेम को क्या नाम देते हैं, इसे करके आप ब्रह्म इतनी ऊंची ऊंची बड़ी बड़ी नाम देने की जरूरत नहीं है।
जी अर्जुन भाई।
कोई भी नाम ना दें, अपनी जिंदगी है, आप हो जो जो आपके पैनल में बैठे हुए हैं।
हम्म हम्म। किधर के रहने वाले हैं आप अ, अर्जुन भाई, मतलब भारत के किस क्षेत्र के रहने वाले हैं आप?
नहीं, इस इससे क्या फर्क पड़ता है जी।
नहीं, ऐसे ही मैं जानना चाह रहा हूँ।
नहीं, कहीं के भी हूँ, इसी धरती का हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता कहीं के भी हूँ।
मेरे बोलने का मतलब है कि अ, बंगाल के हैं, असम के हैं, ऐसा लग रहा है मतलब आपके उससे।
हाँ, हो सकता है मेरी लफ्ज आपकी जैसी ना हो। हाँ, ऐसा ही समझे कोई।
हाँ मतलब नहीं, अ, अ, वहीं के रहने वाले हैं क्या?
नहीं, वहाँ कहते नहीं हो, पर ऐसा ही कुछ समझे आप।
अच्छा, तो ये कामाख्या देवी के बारे में जानते हैं आप?
हाँ, मैंने सुना है, मैं गया तो नहीं हूँ कभी।
तो क्या है ये, मतलब कामाख्या देवी क्या चीज है?
अ, मुझे आप पूछते हैं तो आज मेरी नज़र में ये मंदिर वगैरह जो भी है, ये कला है, आर्ट में एक आर्ट प्रेमी हूँ, इसलिए अच्छा लगता है कि देखने में। बाकी तो मैं कभी गया नहीं हूँ, अभी बहुत टाइम हो गया इसी मंदिर।
मतलब आप किसी देवी देवता में यकीन आप नहीं करते?
यकीन करने की क्या बात है, होंगे कहीं कुछ हो भी सकता है, ना भी हो सकता है। मैं ऐसा नहीं बोलता कि ये चीज कभी थे नहीं और एनर्जी फॉर्म में होंगे।
मतलब हो भी सकता है।
नहीं, एनर्जी फॉर्म में हो- नहीं, ऐसा हो सकता है कि अ, कुछ एनर्जी फॉर्म में हो सकता है किसी ने एक्सपीरियंस किया हो और उसकी व्याख्या करते वक्त अलग अलग ऐसा है, किसी को चूहे की सवारी दे दिया, किसी को किसकी दे दिया, ये ये जो कथा।
एनर्जी। हम्म हम्म। नहीं नहीं, अभी थोड़ा सा दूसरी सवारी की बात हो रही है। देखिए यहाँ पे ये मैं आपके सामने मैं इसलिए मैं आपको बोला, ये देखिए कामाख्या तंत्रम है।
नहीं नहीं, आप
अर्जुन भाई।
उसकी तो मुझे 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 दिखाने की क्या जरूरत है, मैंने उसको कोई सपोर्ट करके उसके बारे में बोलने नहीं आया हूँ ना। आप दूसरी बात करिए, मैं ध्यान की बात कर रहा हूँ।
नहीं नहीं, मैं वैसा नहीं बोल रहा हूँ। मैं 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 ध्यान की तरफ ले जा रहा हूँ, इसमें ध्यान दिया हुआ है।
नहीं नहीं, उसको ध्यान नहीं कहते।
हिंदू धर्म का।
नहीं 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 नहीं, सुनो, अगर आप सुनना चाहते हैं तो
नहीं नहीं, आप, अरे अर्जुन भाई बोलने तो दीजिए भाई, कैसे कर रहे हैं भाई? आप जब बोल रहे थे हम चुपचाप सुने ना।
एक मिनट में बोलूं फिर आप बोलेंगे, ओके? ठीक है, एक मिनट दीजिए ज्यादा, ओके, उसके बाद आप बोलेंगे।
मेरा कहने का मतलब ये है कि बहुत सारी तंत्र मंत्र साधना बहुत सारी है, आपके पास चॉइसेस है, आपको जो चीज पसंद नहीं आया और आपको जो कॉम्प्लिकेटेड लगे उधर जाने की क्या जरूरत है।
हम्म हम्म।
आपको कामाख्या देवी के बारे में पता नहीं है तो छोड़ दीजिए जाने की।
चलिए,
मुझे मुझे मुझे
नहीं पता है मेरे को, आपको नहीं पता, वो आपको बताने वाला हूं अभी मैं। बोल लिए आप,
नहीं, मुझे जरूरत नहीं है ना, मैं मैं क्यों जानूं, मैं नहीं जाऊंगा उधर।
सुन लीजिए। बाकी क्या आप अभी 1100 लोग और देख रहे हैं, सभी के सामने में कामाख्या देवी का कौन सा ध्यान है वो एक बार बता देते हैं ना सभी को। आप और मैं ड्राइंग रूम में बैठ के थोड़ी ना बात कर रहे हैं। तो भाई देखिए कामाख्या तंत्र, अर्जुन भाई सुन तो लीजिए यार, आप इतना ध्यान करते हैं लेकिन आपके अंदर धैर्य नहीं, थोड़ा धैर्य, इत्मीनान।
नहीं, जिस दिन टाइम होगा, जिस दिन सुनूंगा, कोई फर्क नहीं पड़ता पर। हम्म।
सुनिए, हे देवी, हे धन यानी मणि रत्न आदि से धनित, सुंदर शोभा युक्त, काले बादलों के समान शोभा वाली, विद्युत के चमा की चमक के समान रमणीय, स्वच्छ हृदय में भक्ति पूर्वक परम देवी का ध्यान करना चाहिए।
तो ये तो ओके, कोई फर्क नहीं पड़ता, बोले।
अपने दिल में ही अनेक प्रकार के विधान से स्नान और पूजा करने के बाद साधक को रात्रि में योनि के अंदर अपने लिंग रख के मंत्र को जाप करना चाहिए, इससे वो ब्रह्म स्वरूप हो जाता है। समझ रहे हो आर्ट प्रेमी सर?
आपने अपना वक्तव्य दे दिया, मैं बोलूं अब।
तो ये एक ध्यान है कामाख्या तंत्रम।
हाँ।
आपके जो हिंदू धर्म है ना, इसमें हिंदू धर्म में हिंदुओं ने एक ध्यान की विधि बताई है कि लिंग को योनि के अंदर डालो और उसके बाद मंत्र को जपो, तो साधक जो है ये ध्यान उसको यही यही ध्यान है, इससे वो ब्रह्म स्वरूप हो जाता है।
हम्म। ओके।
ये हिंदू लोग ऐसे ध्यान करते थे।
ये तांत्रिकों का कुछ होगा, ये तंत्र वाले जो तंत्र की साधना करते हैं उनके लिए होगा।
जिसका भी है, है तो हिंदू ही ना, वो हिंदू नहीं है वो लोग।
ऐसा ऐसा अब आप मुझे बोलने देंगे तो मैं बोलूंगा।
हाँ, अब आप बोलिए।
ओके। जैसे आप अब्राहमिक रिलीजन में देखते हैं कि ये कमांडमेंट्स होते हैं कि उनको फॉलो करना पड़ता है। ऐसे आप भारत से हो, आपको पता ही है कि कोई ऐसी जबरदस्ती नहीं कि आपको ये फॉलो करना चाहिए, यही मानो। हो सकता है तंत्र की अपनी विधि हो, हो सकता है उस, उसकी भी हो, मुझे मुझे पता नहीं है। जो जो आपके संविधान के हिसाब से, समाज के हिसाब से, और जो उधर जो जो तरीका चल रहा है वो गलत नहीं है, किसी को उससे हार्म नहीं हो रहा है तो, और उसको अच्छा लग रहा है तो ठीक है, पर मेरे लिए ये ठीक नहीं है, मेरे मार्ग नहीं है वो, समझ गए आप? अगर किसी को वो मार्ग से ठीक लग रहा है।
नहीं आपका नहीं है, मैं बोल रहा हूँ।
आपका नहीं है, मेरा नहीं है, तो फिर ज़रूरत क्या है?
आपका मार्ग नहीं है ऐसा नहीं बोल रहा हूँ मैं।
ज- जैसे समझे।
मैं आपको ये बता रहा हूँ कि हिंदू लोगों में ध्यान करने की एक विधि है। आप अभी ध्यान की बात हो रही थी ना, तो अलग-अलग प्रकार के ध्यान बता रहा हूँ। और सुनिए, किसी बगीचे में बने हुए सुंदर गृह में जो साधक भैरवी के द्वारा विधिवत पकड़े गए अपने लिंग को, लिंग को ना विधिवत पकड़ना है, अपने लिंग को सुगंध से उपलिप्त कर, सुगंध उसमें रगड़ना है, तथा अनेक प्रकार के पुष्पों और धूप से लता को धूपित कर भक्ति पूर्वक मंत्र का जाप करता है, हे पार्वती वो तुम्हारा पुत्र हो जाता है। ये पार्वती की बात हो रही है कि जो साधक जो है ना अपने लिंग को सुगंधित करता है, सुगंध उसमें छिड़कता है और एक विधि से अपने लिंग को पकड़ता है, वो पार्वती का पुत्र हो जाता है। ये ध्यान की बात हो, अब मतलब आप और मैं तो ध्यान की बात कर रहे हैं ना।
हुँ, हुँ। ओके, आप अपना बात रखिए, मैं बोलूँगा फिर।
ये भी ऐसा ध्यान होता था। हाँ, मैंने अपनी बात रख दी, अब आप अपना ध्या- अब देखिए मैंने आपको दो प्रकार के ध्यान बता दिए, अब आप बताइए आपका कौन सा ध्यान है।
हुँ, मैंने शुरू में बोला था आपको ध्यान के लिए कोई मंत्र की ज़रूरत नहीं है, कोई गुरु की ज़रूरत नहीं है, कोई आलंबन की ज़रूरत नहीं है। आप चुपचाप बैठे, अस्तित्व में अपने आप ध्यान होता रहता है। तभी से फिर आप कहाँ से कामाख्या की तरफ ले जा रहे हैं?
ऐसा आप कह रहे हैं ना, ऐसा आप कह रहे हैं।
नहीं, मैं नहीं कह रहा हूँ।
कामाख्या तंत्र में, कामाख्या तंत्र में ऐसा ध्यान लिखा हुआ है कि अपने लिंग को पकड़ो और उसमें खूब सारा सेंट छिड़क दो,
कामक- हुँ, हुँ। ओके।
फ्रेग्रेंस।
ओके।
तो उससे क्या होगा कि वो पार्वती के पुत्र हो जाएँगे और इस तरह ध्यान करते हुए ऐसे लिंग को योनि में रख के मंत्र का जाप करो।
हुँ। अब अब अ, आपने बात रख लिया, मैं बोलूँ अब?
हाँ, मतलब मैं तो आपको अलग-अलग ध्यान की विधि बता रहा हूँ ना। आपका ध्यान है अपना बैठ के अस्तित्व में ली, लीन हो जाना, लेकिन हिंदुओं का एक और भी ध्यान है, लिंग को पकड़ो, उसमें फ्रेग्रेंस डालो और योनि में डाल दो।
हुँ, हुँ। आपने थोड़ा-सा कोई मैं चाह रहा था कि कोई उस किताब की कहीं बात ना करे, सिर्फ़ अपने अनुभव की, अपनी प्रैक्टिस जो करती है उसकी बात करें।
नहीं, हिंदू धर्म में तो किताब का बात सर करना पड़ेगा ना, हिंदू धर्म में तो।
ठीक है ना जी, बात करते हैं, इसमें क्या जाता है। मैं मैंने अपने हिसाब से पढ़ा, आपने भी पढ़ा होगा और आपको जो जिस चीज़ से आपको अच्छा लग रहा है, जिस चीज़ से आपके अंदर बदलाव आ रहा है, है ना?
हम्म हम्म। हम्म।
उस- उसको आगे बढ़ाना चाहिए।
हम्म हम्म।
आप हर सब्ज़ी तो नहीं खाते होंगे?
मैं जब इसको पढ़ा ना तो मेरे अंदर में एक ये बदलाव आया सर कि मुझे ऐसा लगा कि भाई ये हिंदू धर्म जो है जिसमें ये ध्यान व्यान और ये सब बताते हैं ना, जैसे आप ये स्पिरिचुअल अध्यात्म जो अच्छे अच्छे वर्ड्स जो बताए जा रहे हैं, ठीक है?
हम्म।
ये दरअसल एक दिखावा है, ये नौटंकी है।
ओके।
जब इसके अंदर में गया ना तो मेरे अंदर में ये बदलाव आया कि मेरे अंदर में ये एक अंडरस्टैंडिंग, एक समझ पैदा हुई कि ये पूरी की पूरी बेवकूफ बनाने की चीजें हैं, ठीक है? ये एक्सप्लॉइटेशन इस तरह से औरतों का किया जाता है ध्यान के नाम पे।
हम्म हम्म
जैसे ये देखिए क्या लिखा है, सज्जन साधक स्त्री की योनि का 108 बार चुंबन करे और उसकी पूजा करने के बाद, किसकी? स्त्री की योनि की 108 बार पप्पी लेके उसकी पूजा करने के बाद अपने लिंग को उस योनि में स्थापित करे और 1008 बार जप करे। ऐसा करने पर उसकी अपनी इच्छा का 5 गुना अधिक धन प्राप्त होता है और ऐसा साधक जो ये ध्यान करता है वो हमेशा सुखी रहता है।
हम्म, आपने प्रयोग करके देख लिया फिर ये?
ये ये हाँ?
आपने प्रयोग किया फिर इसका?
नहीं नहीं, ये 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 भाई 100 भाई खुद सोचो यार, 1008 बार कोई योनि में डाल के मतलब जप करेगा क्या? सोचो ना भाई, इतना टाइम कहाँ रहेगा आपके पास? इसका प्रयोग तो सिर्फ ना जो सज्जन साधक है वो करते हैं ना, हम लोग तो दुर्जन है।
हम्म। हम्म।
ये तो आप आप आपके जैसे जो साधना करते हैं ना, ध्यान वगैरह, उनके लिए लिखा है ये तो।
अब
हम लोग, हम तो पापी लोग।
नहीं, कोई पापी और कोई पुण्यात्मा कुछ भी नहीं होता, सबकी अपनी अपनी यात्रा है।
आप जो ये बता रहे हैं ना सर, ये जो ये जो आप बता रहे हो ना, ये हिंदू धर्म में कहीं पे भी नहीं है कि ऐसे बैठ जाओ और अपने अंदर में अस्तित्व को महसूस करो, कहीं नहीं है ये सब। उपनिषद आपने पढ़े भी नहीं है एक्चुअली में।
मैं बोलूं फिर? हाँ सर, मैंने कठोपनिषद पढ़ा है।
आपने कोई उपनिषद नहीं पढ़े?
सुने सुने, मैं बताता हूँ। कठोपनिषद, ईशावास्य उपनिषद और उसके बाद कैवल्य उपनिषद।
कौन से पढ़े? कठोपनिषद आपने पढ़ा है?
हम्म, कठोपनिषद है।
कठोपनिषद में ध्यान करने की विधि दी हुई है।
कठोपनिषद की जो बात है उसको समझने के लिए आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, अभी मैं नहीं बता सकता यहाँ से।
क्यों क्यों क्या है ऐसा, मतलब यही है क्या स्त्री की योनि में 108 बार चुंबन?
नहीं,
तो ऐसी कौन सी बात है जो आप नहीं बता सकते?
ये ये मैं अमित सर, मैंने जो सुना है, ये तांत्रिक जो प्रयोग करते हैं ये बहुत छोटी समूह है भारत में। हो सकता है आप लांछना लगाइए इसमें इसमें जो आप बता रहे हैं ये ये
नहीं नहीं, मैं लांछना नहीं लगा रहा हूं, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आपके हिंदू धर्म में साधना इस टाइप से होती है।
हो सकता है ना। नहीं नहीं, सिर्फ यही नहीं होती, ये तंत्र वाले की अपनी मार्ग है। अब आपको समझे, आपके जो पार्टनर है और आप हो, आप दोनों कोई प्रयोग करना चाहते हैं तो इसमें दूसरे को क्या दिक्कत होना चाहिए?
हम्म।
किसी के दूसरे की स्त्री को ना करे ना।
भाई किसी पार्टनर के साथ ये प्रयोग नहीं करना है, ये वेश्याओं के साथ में करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है। ये देखो, हे महेशानी, आपको पता है क्या है?
तो बेस बेशक भी तो दुनिया। हम्म।
हे महेशानी यानी पार्वती को बोल रहे, हे महेशानी, उसका नित्य नई नई नायिका से संगम होता है। वेश्या स्त्री को लाकर कुल चक्र की रचना कर प्रसन्नचित साधक उसकी योनि में पूजा करे।
हम्म।
ये ध्यान और ये कठोपनिषद, सबसे पहली बात है कठोपनिषद में इस तरह की कोई बात ध्यान करो और इसमें बैठ जाओ तो परमात्मा हासिल हो जाएगा, नहीं लिखी हुई है। ठीक है, ये ध्यान की विधि है।
कठोपनिषद में ये कठ ओके जी, मैं आपको बताता हूँ। आपने भी पढ़ा है, आप मेरे से ज्यादा समझदार हो।
कहाँ लिख
उपनिषद में एकदम से विधि नहीं है कि ये करो ये करो। उपनिषद में उसके बाद की जो जो अनु
नहीं, कठोपनिषद में कहाँ लिखा है? कठोपनिषद में कहाँ पे ये लिखा है?
मैं आपको बताता हूँ, ध्यान की जो विधि है, विधि आपको विज्ञान भैरव तंत्र में 112 विधियां हैं, उनमें है विधि की बात।
हम्म। अच्छा एक मिनट, एक मिनट रुक जाओ, रुक जाओ, मैं यहीं से विज्ञान भैरव तंत्र खोलता हूँ। ये आप ना ओशो की जो बकवास है ना, ये नहीं चलेगी यहाँ।
खोलें। ठीक है ना जी, आप बकवास बोले क्यों नहीं चलेगी? आपकी बात आप रखें, मैं अपनी बात रखता हूँ, क्यों नहीं चलती? आप जो बोलते हैं वही सत्य है, किसने कहा है?
नहीं नहीं, मैं मैं विज्ञान भैरव तंत्र को यहाँ से खोल रहा हूँ, जहां पे आप दिखाएंगे कि उसमें कहाँ पे है ना।
खोले ये विज्ञान भैरव की प, हाँ प, पहली बात देखा है, पहली नंबर जो सूत्र नंबर फर्स्ट सूत्र देखा है।
एक मिनट देना ना मेरे को।
आप ये भी खोल सकते हैं और दूसरा आपको जनक और अष्टावक्र के संवाद भी खोल सकते हैं, उससे उससे भी मैं।
अरे यार, ये तो पूरा ओशो का आप कुछ भी रट के आ गए हो भाई, आपको पता ही नहीं है यार कुछ। ये तो पूरी ओशो की आप बातें कर रहे हो।
सुने अमित जी, आपको जो पता है यही पता है और मुझे पता नहीं है, ऐसे कैसे बोल सकते हैं आप?
आपको नहीं पता है बॉस, आप ये पूरी तरह से सिर्फ ओशो की बातें कर रहे हो। ना ना ना।
ठीक है ना, मैंने उस ओशो से कुछ सीख लिया तो इसमें आपको क्या तकलीफ होना चाहिए?
हाँ तो फिर एक्चुअली में आपको पता ही नहीं है सर। क्या आपने क्या क्या आपने कठोपनिषद पढ़ी है?
मैंने पढ़ा है।
क्या है उसमें?
कठोपनिषद में नचिकेता और अ, जो यमराज है उनकी संवाद है।
क्या है संवाद में, क्या है?
और जो जो क- विशेषकर नचिकेता के जो पिता थे उन्होंने उनको मृत्यु को- हाँ कहानी नहीं, उस उसके जिस्ट में मुझे मुझे जो पता लगा, जो आपको तो जो ब्रह्म शब्द से ही नफरत है, इसलिए मैं ये शब्द प्रयोग करना नहीं चाहता।
नहीं नहीं, वो क, नहीं, कहानी नहीं, कहानी नहीं सर, संवाद क्या है?
उन्होंने उप कठोपनिषद में इतना लिखा है कि ब्रह्म स्वरूप की जो था वो उनको दीक्षा दे दिया, इनिशिएशन दे दिया। तो फिर वो ब्रह्म स्वरूप की वो जो जो थी उसकी साधना कर लिया। तो ये सिंबलिक रूप में लिखा है, सब चीज तो कैसे अ, उधर एक्सप्लेन नहीं हो सकता ना इसे।
नहीं नहीं, आप क्या क्या बातें कर रहे हैं सर? ये ये देखिए, मैं कठोपनिषद यहाँ से शंकर भाष्य से खोल रहा हूँ, बताइए कहाँ पे लिखा है। अभी देखिए, चलो यहीं से आपका टेस्ट अभी करते हैं। ये कई ओशो वाले आते हैं जो ओशो को सुनते हैं, लेकिन उन्होंने दरअसल पढ़ा ही नहीं है।
हम्म।
चलिए, ये कठोपनिषद मैंने खोला यहाँ से, ये शंकर भाष्य है ना।
ओके।
और कठोपनिषद में एक बात और ये है कि कठोपनिषद में जो यम नचिकेता की जो अ, की जो बात है ना, वो पहले अध्याय में ही खत्म हो जाती है।
हम्म।
दूसरे और तीसरे अध्याय में कुछ अलग ही बात चल रही है।
हम्म, बिल्कुल।
यम नचिकेता की बात जो है पहले अध्याय में खत्म है।
चलिए बताइए सर, ये कहाँ चलूं इसमें?
हाँ, हाँ।
ये पहला अध्याय में देखिए न्यूटन सर ने एकदम सही बोला, पहला अध्याय में खत्म हो गया है। अब इसके बाद में दूसरा और तीसरा अध्याय शुरू होता है। चलिए बताइए सर कहाँ चल रहे हैं इसमें, ये जो आप बोल रहे हैं अभी बात।
हाँ, ओके। मैं मैंने इससे पहले आपको क्या कहा था, विधि की बात अगर आप करना चाहते हैं तो उपनिषद में सीधा-सीधा विधि की बात नहीं है।
हाँ,
विधि की बात करना चाहते हैं तो विज्ञान भैरव तंत्र में विधि है।
एक मिनट सर, मेरे को सिर्फ ये बताइए कठोपनिषद में आपने जो जिस्ट पकड़ा है वो कठोपनिषद में क्या है वो जिस्ट?
क्या फिर पूरा पढ़ना पड़ेगा मैं अभी।
अच्छा, आपने मतलब कठोपनिषद, सर देखिए अब ना एकदम सच्ची सच्ची बताइएगा, ठीक है?
हम्म।
हम आपको जज नहीं करेंगे। होता है कई बार, आपने ओशो के मुंह से कठोपनिषद सुना है, क्या आपने खुद, आपके पास किताब है?
नहीं मेरे पास किताब है। मेरे पास अब अब यहाँ तो नहीं है मेरे पास किताब, मतलब कलेक्शन था, अभी मैं इधर कहीं दूर हूँ अभी।
हम्म, तो क्या है इसमें बताइए ना,
ऐसा करते हैं जी, सुनिए मे, मेरी बात, अगर आप सिर्फ कोई स्पेसिफिक उपनिषद की बात करना चाहते हैं और उसमें हम दोनों डिबेट करें, डिबेट वैसे शब्द आप नहीं, मेरे मेरी आपके लिए प्रपोज है, अगर आप स्पेसिफिक कोई किताब के बारे में बात करना चाहते हैं तो मेरी पहले।
बताइए। हम्म हम्म हम्म। कौन सी कौन सी उपनिषद की? नहीं नहीं, अभी ये देखिए मैं यहीं से ही, चलो एक काम करता हूं, मैं कोई भी एक सूत्र को खोल देता हूं आपके लिए।
हम्म।
डिबेट तो बाद में क्या है।
ओके, मैं देखता हूँ। ओके, जिस आत्मा के ब्राह्मण और क्षत्रिय दोनों उदनवाद है।
हम्म, बताइए मेरे को इसका, ये इसका अर्थ बताइए। जिस आत्मा के ब्राह्मण और क्षत्रिय ये दोनों ओदन भात हैं तथा मृत्यु जिसका उपसेचन है, वहां जहां उसे कौन इस प्रकार जान सकता है, ये क्या चीज है सर?
ये कह रहे हैं कि आप ये आत्मा को कोई नहीं जान सकता, ये ये कहा है।
इसका क्या मतलब है? तो जिस आत्मा के ब्राह्मण और क्षत्रिय ये दोनों ओदन भात है का मतलब क्या होता है?
ये शब्द की एक एक इसके जिस्ट में यही है कि आत्मा को आप बाहर से नहीं जान सकते, ये लिखा हुआ है।
नहीं नहीं, जिस्ट नहीं, इसमें ब्राह्मण और क्षत्रिय क्यों आ गया? कुछ बात तो होगी ना।
हाँ, ये ये दोनों ही नहीं जान सकते, ये लिखा हुआ है।
मतलब ब्राह्मण और क्षत्रिय दोनों नहीं जान सकते?
सर, ब्राह्मण और क्षत्रिय और कोई भी हो, अमेरिकन हो और जो ऑस्ट्रेलियन हो, सिर्फ कोई होने से क्या था।
अरे भाई इसमें लिखा है जिस आत्मा के ब्राह्मण और क्षत्रिय ये दोनों ओदन भात हैं,
हम्म हम्म, ये ये भी नहीं जान सकते इस ये एक ये नहीं जान सकते।
इसका मतलब क्या है इस लाइन का? अच्छा, ये नहीं जान सकते। वैश्य और शूद्र जान सकते हैं?
कोई भी जान सकता है, कोई भी नहीं जान सकता, उपनिषद के ये वक्तव्य है।
कोई भी जान सकता है, कोई भी नहीं जान सकता।
हाँ, जिस जिसने जिसने जानने की दिशा में।
इसमें तो लिखा है, इसमें तो ये लिखा है वो जहां है उसे कौन इस प्रकार जान सकता है, मतलब इसमें तो लिखा है कोई नहीं जान सकता।
हम्म।
इसमें कोई नहीं जान सकता ऐसी चीज को।
संपूर्ण धर्मों का धारण करने वाले और सबके रक्षक होने पर भी ब्राह्मण और क्षत्रिय दोनों वर्ण जिस आत्मा के ओदन भोजन है तथा सबका हरण करने पर भी मृत्यु जिसके भात के उपसेचन के समान है, उसको वो दोनों तक नहीं जान सकते। आपने तो पढ़ा ही नहीं है सर ये सब।
नहीं जान सकते ना ऐसे। मैंने क्या कहा, सिर्फ सिर्फ ब्राह्मण क्षत्रिय और कोई कोई भी जात कहीं भी पैदा होने से नहीं जान सकते।
हम्म।
और यम यमराज ने
जो यजन करने वालों के सेतु समान है उस नचिकेत अग्नि को तथा जो भय शून्य है उस संसार को पार करने की इच्छा वालों का परम आश्रय है उस अक्षर ब्रह्म को जानने में हम समर्थ हो। इसका क्या मतलब है?
हम्म, यही है ना बात जी, अभी आ गया बात।
ये बात अब आ गई। हाँ, अब ये बताएंगे अब इसका मतलब क्या है?
हाँ, अक्षर ब्रह्म, अक्षर ब्रह्म थोड़ा सा सुन लेना फिर ऐसी बात अ, शायद आपको आपके आपको जब तक एक्सपीरियंस ना हो ना, मैं जो बोलता हूँ।
अरे छोड़ो सर, ये बता दो ये क्या है बस। नहीं करना एक्सपीरियंस, ये बताओ ये लिखा क्या है?
हम्म, आप नहीं करेंगे, अपनी चॉइस से अपनी जिंदगी अपनी तरफ से जी सकते हैं, मेरी जिंदगी मेरी तरफ से जी सकता हूँ।
सर बताइए ना क्या लिखा है? सर बताइए क्या लिखा है?
ये लिख ये लिखा है कि जिसने अक्षर ब्रह्म को जान लिया उसने आत्मा की तरफ ये ब्रह्म की ब्रह्म को जान सकता है। जानने का मतलब ये नहीं कि वो वो स्वरूप में वो स्वयं भी स्थित हो सकता है।
यार एक्चुअली में ना आप तो हिंदी का अनुवाद को भी ठीक से नहीं पढ़ पा रहे हो।
यह क्या लिखा है? जो भय शून्य है, संसार को पार करने की इच्छा वालों का परम आश्रय है, उस अक्षर ब्रह्म को जानने में हम समर्थ हो।
हम्म। हम्म, इसका मतलब क्या है?
ये है ना अक्षर ब्रह्म को, मेन चीज क्या है, अक्षर ब्रह्म को जानना है।
अक्षर ब्रह्म क्या चीज है ये?
अक्षर ब्रह्म ये है जिसको कभी भी क्षर कभी भी क्षय नहीं होता, जो पहले सदा था और सदा रहेगा, उस उसको अक्षर ब्रह्म बोला है।
हम्म हम्म। ऐसा अच्छा, ये तो बड़ी लंबी लंबी फेंक रहे हैं ना सर अपन।
सुनिए जी,
ये क्या चीज है जो कभी सदा था सदा नहीं, ये क्या है ये?
मैं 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 फेंक फेंकने की बात तब आती है कि मैं ये बोलूं कि ऐसी चीज है, इसको मानो, तुमने मानना चाहिए, नहीं मानोगे तो ये दंड दूंगा।
हम्म।
अगर ये मैंने ये कहा तो ये गड़बड़ हो जाएगा।
आप मानते हो इसको? आप मानते हो ये अक्षर ब्रह्म को आप मानते हो?
मैंने कुछ एक्सपीरियंस किया हुआ है, ऐसा नहीं कि बोलूंगा कि मैं इनलाइटन हो, हो गया हूँ।
क्या क्या क्या? हाँ, म- अच्छा, मतलब आपने अक्षर ब्रह्म का एक्सपीरियंस किया हुआ है?
अक्षर ब्रह्म को एक्सपीरियंस का मतलब मैंने कुछ ग्लिम्स में मुझे हुआ है। जैसे मैं एक बार एक, एक बार मैं हाँ हाँ,
मतलब कुछ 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 जो झलकियां हैं अक्षर ब्रह्म की आपको दिखी हैं?
इसको मैं बताना चाहता हूँ। 2008 में मैं डेनमार्क में आया था।
हम्म।
उस टाइम में मेरे दोस्त के घर में बैठा था।
हम्म हम्म,
उस टाइम बैठे बैठे मैंने जो साधना करते वक्त कुछ एक्सपीरियंस हो गया।
अच्छा।
जैसे एक बॉडी लेसनेस की, जैसे मैं शरीर में तो हूँ पर वेटलेसनेस की जो एक्सपीरियंस थी वो हो गई।
हाँ हाँ, यही वाला।
फिर एक्सपांशन की एक्सपीरियंस हो गई।
कैसे मतलब?
अब सुन,
नहीं नहीं, एक मिनट, धीरे धीरे चलेंगे सर। साधना कर रहे थे पहले, आप वेटलेस हुए।
ओके, वेटलेस हुए इसका मतलब ये नहीं कि मैं वेट मेरा वेट कम हो गया।
हम्म।
आपको जब सब कभी बुखार हो गया, कभी बीमार हो जाते हो तो आपके शरीर तो वही उतना ही किलो है, जैसे 70 हो, 80 हो, 60 हो, जितना ही उतना ही होता है। पर आपको क्या लगता है कि एकदम से वजन बढ़ गया, भार हो गया सर में, है ना?
नहीं।
जब एकदम से खुश हो जाते हैं, शांत हो जाते हैं, उस टाइम लगता है कि जब आपकी गहरी नींद आती है,
अच्छा। ये सब तो ऐसे कुछ हमको नहीं लगता कि मैं, मेरे को बुखार होता है तो मैं भारी नहीं लगता भाई मेरे को।
हम्म, सर ज्यादा भारी लगता है। आप थोड़ा एक्सेप्शनल केस।
सर भारी म- लगने का मतलब है सर में दर्द होना। सर भारी नहीं लगता रहता, मतलब ऐसा नहीं कि मेरा सर जो है वो अ, अ, अचानक सौ किलो का हो गया।
हम्म, भारी।
सर भारी लगने का मतलब <laughs> दर्द होना सर का।
हाँ हाँ ठीक है अमित जी, बात यह है कि जैसे
अच्छा चलो, आप आप वेटलेस हो गए, फिर क्या हुआ?
नहीं आ, आप ऐसे ही बात कर रहे हैं कि जैसे ठीक है, मुझे आप जो भी बोलोगे मैं सुनूंगा, मुझे तो ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ता, पर आपकी बातों से ऐसा लग रहा है कि आप मजाक बना रहे हैं। कोई फर्क नहीं पड़ता बनाए, क्योंकि
हाँ क्योंकि आप ओशो को रट के आए हो।
रट के नहीं, प्रयोग भी किया है ना। सिर्फ रटने से तो फ- कोई फर्क नहीं पड़ता, थोड़ा प्रयोग भी करना चाहिए ना आपने।
नहीं तो फिर आप वेटलेस हो गए, फिर क्या हुआ?
अब क्या है, संसार में जो भी बंदा, जो कोई भी हो, वो क्या चाहता है? सुख चाहता है, आनंद चाहता है, और कोई भी ना बिना चीज खर्च करके।
नहीं नहीं, आप वेटलेस हो गए फिर क्या हुआ पूछ रहा हूँ।
सुनिए जी, जो वेद ने क्या कहा है, सब चीज जो परम सत्य है उसको नेति नेति बोला है। सब चीज तो शब्दों में व्याख्या नहीं हो सकती ना।
फिर से ओशो पहुंच गए आप, फिर पहुंच गए ओशो। सर अगर ओशो को सही ढंग से मानते हो ना, तो ओशो ऐसे लोगों को रट्टू तोता बोलता था।
ओशो, ओशो से आपको क्या दिक्कत है? हम्म।
आप ना ओशो की जितनी बात है ना उसको रट रहे हो, लट एकदम पूरा छोड़ दीजिए। आप अपना बताइए, आप वेटलेस हुए उसके बाद क्या हुआ?
उसके बाद मेरी बॉडी एक्सपांशन की महसूस अनुभव हो गई।
अच्छा, जब आप वेटलेस यानी भार शून्य हुए, फिर आपकी बॉडी एक्सपांड यानी आपकी बॉडी फैलने लग गई।
हम्म हम्म। बड़ी नहीं, अपनी जो जो था मैं मैं जिसको मैं मैं बोलता हूँ ना, अपना अपना जो परिधि बोलते हैं, वो लगता है कि जैसे फैल गया फैल गया फैल गया।
मैं मैं मतलब मैं मैं यानी मैं यानी आप ही ना, आप आप फैलने लग गए।
हम्म, ऐसा फैलने लग गया। फिर
मतलब आपकी टांग इधर फैली, हाथ उधर फैला,
हाँ <laughs> हाँ, आप हैं जिसने जिसने कोई प्रयोग नहीं किया हो ना, इसे मजाक करते हैं।
फिर सर ऊपर गया।
आपने कभी किया नहीं है मुझे लगता है।
नहीं नहीं, क्योंकि अरे सर सुनो ना, अच्छा फिर नहीं देखिए अभी आपके प्रयोगों का चीर फाड़ चल रहा है, पोस्टमार्टम चल रहा है। ठीक है।
करें आ, आ, एक चीज मैं बताता हूँ अमित सर, आप जितना भी पढ़े हो ना, आपने कभी प्रयोग नहीं किया हो ना, आप जैसे लोग पचास भी बैठे, मैं इधर बैठूं, क्योंकि मेरे अपना एक्सपीरियंस है ना, इसलिए मैं कभी नहीं डरूंगा।
अच्छा फिर क्या हुआ? मैं समझ गया, अरे भाई आप बहुत बड़े तोपचंद हो, आप फैल गए, समझ गया, अभी और फैल रहे हो आप।
ये तो आपका दिया हुआ विशेषण है ना।
अच्छा फिर फैले नहीं,
आप जो भी बोले कि क्यों हूँ मैं तो संत, मेरी अपनी एक्सपीरियंस है।
अभी आपने खुद कहा मैं फैल गया, आप खुद बोले मैं एक्सपांड हो गया। अच्छा एक्सपांड होने के बाद में अक्षर ब्रह्म का ग्लिम्प्स कब मिला ये बताइए।
एक्सपांस होने के बाद में, एक्सपांस होते हुए पूरा पूरा एक्सपांस हो गया, मेरा पूरा काम हो गया, मैं संबोधि में पहुँच गया, ये तो नहीं बोला है ना मैंने।
हम्म।
मैंने क्या बोला, कुछ ग्लिम्प्स मिला हुआ है कि
पूरा काम हो गया मतलब?
मैंने आपको ये नहीं बोला हूँ कि मैं इनलाइटेंड हो गया हूँ, सब परम ज्ञान मुझे प्राप्त हो गया है, सब चीज़ हो गया है, मैं ज्ञानी हूँ और मैं ज्ञान दे रहा हूँ, ये तो नहीं बोला है ना मैंने।
एनलाइटेंड।
मैंने आपको ये बोला है
नहीं नहीं, आपने कहा अक्षर ब्रह्म का मुझे ग्लिम्प्स मिला, कब, उसमें क्या था?
ग्लिम्प्स मिला है, ये बोला है मैंने कि कुछ चीज़ है, कुछ कुछ अनुभव है जो बियॉन्ड बॉडी है, ये ये चीज़ मुझे महसूस हो गया है, ये बोला है ना मैंने।
कुछ है।
मैंने ये नहीं बोला कि मुझे सब ज्ञान प्राप्त हो गया है और मैं ज्ञान देने के लिए आ रहा हूँ, ये सब तो नहीं बोला है ना मैंने।
अच्छा।
इतना बोला है कि कुछ चीज़ जो हम फिजिकल वर्ल्ड में
अर्जुन भाई मैं आपसे एक बात बोलूं डायरेक्टली, आपने कभी गांजा ट्राई किया है?
बोले। हाँ, मैंने एम्स्टर्डम में एक बार किया था।
बिल्कुल वैसे ही लगता है, आपको पता है। मैं पहली बार गांजा का सुट्टा मारा ना, अरे मेरे को अक्षर ब्रह्म सड़क में पेशाब करते हुए दिखाई दिया, समझे? सुनो, सुनते जाओ, मैं क्वांटम की दुनिया में घुस गया। पहले सुट्टे में मेरे को पूरी इलेक्ट्रॉन एटम मॉलिक्यूल दिख रहे थे, दूसरे सुट्टे में तो भाई मेरे को अक्षर ब्रह्म दिखा, तीसरे में मैंने टी रेक्स देखा है अपनी आँख के सामने, चौथे में मेरे को ऐसा लगा मैं मिल्की वे गैलेक्सी के ऊपर तैर रहा हूं, समझे? पांचवे में मैंने अपनी इन गुनहगार आँखों से बिग बैंग होते देखा। पाँच सुट्टा ये हाल कर दिया भाई। कहाँ लगे हो आप? कौन सा अक्षर ब्रह्म? ये जितनी आप बातें कर रहे हो ये ओशो की तोता रटंत है। आपने ओशो को घोट घोट के घोट घोट के पी लिया। आप जितनी बातें कर रहे हो, कठोपनिषद, विज्ञान भैरव तंत्र, ये सारी बातें आपने ओशो से ही सीखी हैं, ठीक है?
हम्म, आप बोल सकते हैं।
ओशो कम्यून के चक्कर कितनी बार लगाए हो?
मैं कहीं कोई आश्रम में नहीं जाता मैं।
कभी ओशो कम्यून पूना के चक्कर लगा के देखना भाई, वहाँ पे ना साधिकाएँ जो घूम रही है ना विज्ञान भैरव तंत्र वाली, हाँ, ओ फिर वो तो फिर आपको वो ए, वो अक्षर ब्रह्म वहाँ चल रहे हैं, आपको पता है?
मुझे आपकी जो अनुभव है उसमें आपको सिर्फ, मैं इसको निंदा भी नहीं करता कि कोई रिलेशनशिप, फिजिकल रिलेशनशिप की, मैं इतना ही बोलना चाहता हूँ कि उसके अप-
मॉरल टीचर सब फिर से आप ओशो पहुँच गए भाई। मॉरल सर कुछ बात करेंगे?
अब मैं सर अभी तक इंतजार कर रहा हूँ, मतलब इतनी भाई ने इतनी जलेबी बनाई, अभी भी नहीं बताया कि एक्सपेंड हुआ तो फिर हुआ क्या मतलब?
सुनिए सुनिए जी, कि किसने बोला जिलेबी बोला है? मैंने मैंने क्लियरली बोला है, एक मिनट में बोलता हूँ फिर सुनिए।
हम्म।
मैंने क्या बोला है? मैंने ये बोला है कि मैंने कोई कमांडमेंट्स किसी को ये करो वो करो ये नहीं बोला है।
हम्म।
सिर्फ मैंने ये बोला है कि अपने अनुभव जो होती है मुझे इतना पता चला कि
तो ब-, हाँ, तो मैं आपसे आपके अनुभव पे ही तो पूछ रहा हूँ। आप मतलब जब एक्सपेंड हुए थे तो आपका शरीर और आत्मा अलग हो गई थी क्या?
जिस सुने आ- आप जैसे लोगों से बोलने में थोड़ा दिक्कत इसलिए होती है कि आपने सा, कभी साइलेंस में बैठे हैं अभी कभी जैसे एक दो घंटे कभी साइलेंट बैठे हैं अभी?
आहा हा हा।
जरूरत ही नहीं पड़ी ना सर, इतने मूर्ख है ही नहीं ना। दिमाग अभी पूरा काम कर रहा है, अभी दिमाग का ऊपर का हिस्सा खराब नहीं हुआ ना।
आप आप हमने क्या किया है? हम भी तो काम कर रहे हैं। आप हम भी यूरोप में बैठे हैं, अपना कमा रहे हैं।
क्या काम करते हैं? क्या काम करते हैं?
हम हम आप ज्यादा कमाते होंगे, मैं कम कमाता हूँ, पर अपनी जिंदगी चल रही है अच्छी तरह से।
क्या कमा क्या काम करते हैं आप? नहीं, आप काम क्या करते हैं? क्या काम करते हैं? अरे आप काम क्या करते हैं भैया?
हाँ, मेरा अपना अपना बिजनेस मेरा अपना बिजनेस है यूरोप में।
क्या काम करते हैं? तो उस बिजनेस में से इतनी फुर्सत मिल जाती है कि दो चार घंटे फालतू बैठकर सोचते रहते हो।
नहीं नहीं, मैंने क्या बोला है आपको, जो भी जो भी काम करते हो उसमें लविंग अवेयरनेस में रहना है ना। जैसे अभी मैं बोल रहा हूँ आपके साथ बोलते वक्त मेरी जो उत्तेजना हो रही है या नहीं हो रही है, क्या हो रही है, उसको भी तो देखना है ना।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इसी को आध्यात्म बोलते हैं ना कि आप
आप उत्तेजित
अरे ये क्या
अवेयरनेस के
हो रहे हो क्या भाई?
बोल रहे हो यार, क्या बकवास बातें कर रहे हो यार इतनी देर से।
साथ जियो।
मतलब मैंने ये पूछा, बड़ा सिंपल सी बात आपसे पूछी कि आपके पास काम करते समय इतना समय मिल जाता है कि दो चार घंटे फालतू बैठकर सोचते रहते हो?
हम्म। ओके। काम करते हुए भी उस टाइम भी आपको अवेयर रहना है ना, अवेयर होते हुए काम करना है ना। इसी को तो आध्यात्म बोलते हैं कि आप दृष्टा।
तो वो तो आपको क्या लगता है हम लोग क्या बगैर बगैर अवेयर हुए ये काम कर लेते हैं हम लोग, ऐसा लगता है आपको?
ठीक है ना, अच्छी बात है ना, जो ऐसे ही करते सबको ऐसा ही करना चाहिए। इसी को तो आध्यात्म बोलते हैं।
क्या नहीं नहीं, क्या कोई प्रैक्टिकली बगैर अवेयर हुए काम कर सकता है?
आध्यात्म का नहीं, अवेयरनेस का मतलब है कि सब्जेक्टिव अवेयरनेस के साथ अवेयर मतलब ज्यादातर सब
क्या सब्जेक्टिव अवेयरनेस क्या? तो आपको क्या लगता है हम लोग बगैर सब्जेक्टिव अवेयरनेस के हैं, वैसे ही काम धंधा कर रहे हैं?
इतना दुनिया में इतना क्राइम हो रहा है, इतना भूल चूक में काम होती है कि इतनी ज्यादा क- वो
तो वो तो आप आप लोगों की क्राइम हो रहा है तो आप इतने पलायनवादी क्यों हैं? उस क्राइम को रोकते क्यों नहीं है? आप ये एस्केपिज्म क्यों अपना रहे हैं भाई, फालतू बैठकर समय खराब कर रहे हैं?
नहीं, फालतू का टाइम नहीं बोला है मैंने।
हाँ भाई, ये ध्यान लगाना फालतू का फालतू का समय खराब करना ही तो है ध्यान लगाना।
लोग मनोर नहीं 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 नहीं, लोग
एस्केपिज्म है, पलायनवाद कहते हैं इसे।
ठीक है, ये आपका आपकी वक्तव्य हो सकती है। मेरी वक्तव्य ये है कि आपकी जिन- मैंने शुरू में क्या बोला था, अपना काम अपना जिम्मेदारी पूरा करते करने के बाद जो आपका समय निकलता है उस समय में आप डिस्कवरी जा, जा सकते हो कहीं द- दूसरे।
कर हाँ, उसे उस समय को उस समय को आप व्यर्थ करते हो, आप समाज के कल्याण के लिए उस समय को उपयोग कर सकते हो, लेकिन फालतू बैठकर गांजा फूक कर काल्पनिक दुनिया में विचरण करते हो, फिर अपने शरीर और आत्मा को अलग करने के सपने देखते रहते हो, जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं है। इसे इसे दिमाग खराब हो जाना कहते हैं।
अब आप ये
जब दिमाग खराब हो जाता है तो आदमी ऐसा ही करता है। अच्छा, कितने घंटे खराब करते हो आप इस ध्यान लगाने में अपने जीवन के? कितने रोज के कितने घंटे खराब करते हो?
ज्यादा घंटा नहीं करता, अब जब टाइम मिले तो एक घंटा दो घंटा, अगर ज्यादा मिले तो।
कितने? मतलब रोज दो, ओ रोज दो घंटे आप खाल, फालतू बैठे रहते हो, कोई काम नहीं करते हो?
मेरी नींद कम होती है ना, उसको उसको वही तो बैलेंस है।
अरे भाई दो घंटे।
सोचो यार, मतलब ऐसे ऐसे लोग हैं जिनके पास इतना फालतू समय है, खा पी के फालतू के दो घंटे समय खराब करते हैं।
मैं अपना काम पूरा करता हूँ ना सर।
How disgusting.
लोग मेरे मेरे सुनो,
सर आप नहीं नहीं, आप अपना काम पूरा कहाँ करते हैं? आप इस समाज से खा रहे हैं ना। This society is feeding you.
मैं एक सोसाइटी को टैक्स भी देता हूँ।
आप इस समाज से खाते हैं तो आपकी एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप इस समाज के लिए दो घंटे भी खराब ना करें, काम करें समाज के लिए।
आपको आपको ये पता होना चाहिए कि जो ग- जो जो काम करते हैं यूरोप में और आपको न- इंडिया में भी पता होना चाहिए कि आठ घंटा काम, आठ घंटा मनोरंजन, आठ घंटा आराम आराम नींद ये बोला है ना।
हम्म, दो घंटे ध्यान लगाने के लिए भी बोला है वहां पे।
उस उसमें से आठ घंटा नहीं, मैं मैं बारह घंटा तक काम करता हूँ।
अच्छा, आपने ध्यान लगा के क्या हासिल किया अपने जीवन में, बताएं?
ध्यान लगा के ये हासिल किया है कि मेरी जो क- क्रोध थी, पहले जो थ- ज़्यादा गुस्सा होता था, वो एकदम से करीब करीब कम हो गया है।
हम्म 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 हम्म।
एक चीज़।
तो आपको गुस्सा क्यों आ, आपको गुस्सा क्यों आता था पहले, मतलब क्यों गुस्सा आता था, मैं यही तो पूछ रहा हूँ।
दूसरा दूसरा ये कि
What is the reason?
नहीं इस- इसकी अब क्यों आता था पता नहीं, थोड़ा सा इरिटेशन में आता था मैं।
देखिए बस यही तो, देखिए इतना ध्यान लगा के भी आप इस चीज को नहीं समझे कि समस्या की जड़ पहचाननी पड़ती है कि हमें जो गुस्सा क्यों आ रहा है उसे समझना पड़ेगा। गुस्से को दबाना पेन किलर के समान, आप ध्यान लगा के केवल पेन किलर ले रहे हो, आप री, रीजन की तरफ नहीं जा रहे।
नहीं दबा रहा हूँ, कोई नहीं दबा रहा हूँ। ये यही तो ये यही तो निवारण है ना।
आपको गुस्सा क्यों आता था? अच्छा हाँ, तो बताइए ना, आपको गुस्सा क्यों आता था, आपका क्या कारण था गुस्सा आने का, गुस्सा क्यों आता था आपको, आपको गुस्सा क्यों आता था, मैं सिर्फ इतना पूछ रहा हूँ, रीजन क्या था?
पहले ये थी कि ये आध्यात्मिक सुनिए सुनिए। <laughs> इसका सिंप, सिंपल जवाब देता हूँ मैं।
हम्म
गुस्सा आता है, आपकी एक्सपेक्टेशन कोई भी पूरा करने के लिए नहीं बैठा है इधर पर। आप अभी भी थोड़ा सा गुस्से मेरे से क्यों हो रहे हैं कि आपकी जो चाहते हैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ ना मैं, इसलिए आपको थोड़ा सा इरिटेशन हो रहा है।
हम्म हम्म। नहीं, मैं तो गुस्से में बिल्कुल नहीं हो रहा, आप, आप फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं सर, आप जवाब नहीं दे पा रहे। मैं आपसे थोड़ा रैपिडली बात कर रहा हूं तो आपको ऐसा लग रहा है गुस्सा आ रहा है, मैं, मैं तो ऐसे ही बात करता हूँ हमेशा, सारे लोगों से ऐसे ही बात करता हूँ, यही बात करने का तरीका है मेरा तो।
क्यों नहीं दे रहा हूँ? ठीक है, नहीं आ रहा तो अच्छी बात है ना। अच्छी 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 बात है कि कि आपका
हाँ, तो फिर आप इतने फ्रस्ट्रेट क्यों हो रहे हैं? मैंने तो सिंपल क्वेश्चन पूछा कि आपको गुस्सा क्यों आता था।
<laughs> फ्रस्ट्रेट में नहीं हो रहा हूँ, पर आपको लग रहा है तो ये आपकी आपकी नज़र है। मैं कोई फ्रस्ट्रेट नहीं हो रहा हूँ।
नहीं तो आप, अरे आप फिर भी इस प्रश्न का जवाब ही नहीं दे रहे ना, आपको गुस्सा क्यों आता था जिसके लिए आपको वो ध्यान करना पड़ा?
सिर्फ गुस्से की बात नहीं है, मैं बचपन से ही मुझे लगता था कि ये जीवन क्या है, क्या ये बहुत सारे प्रश्न आते थे ना जीवन के बारे में कि मैं आसमान में देखते हुए।
हम्म। अच्छा, बचपन से हेलुसिनेशन होते थे आपको, मतलब बचपन से हेलुसिनेशन होते रहते थे?
हाँ, इसको आप जो भी बोल सकते हैं, मेरी समस्या थी ये ये बोले अब ऐसा तो मैंने नहीं।
हाँ, तो फिर आपने क्या आंसर तलाशे? नहीं नहीं, जीवन क्या है इसका आंसर क्या तलाशा आपने?
मैंने ये ये देखा है कि सारा ये विराट ब्रह्मांड जो है ये ये जीवंत है।
अरे जीवन क्या है, मैं जीवन क्या के प्रश्न के जवाब नहीं है ये सर।
जैसे ने
जीवन क्या है प्रश्न का जवाब तो आप दीजिए ना।
जीवन जीवन आप जीवन को आप मिला हुआ है, आप प्रेम से प्रेम से जिए, मस्त होकर जिए, आनंद पूर्वक जिए, अपना कर्तव्य पूरा करें।
अरे सर ये जीवन, ये जवाब ही नहीं दे रहे ना आपको, तो क्वेश्चन समझिए, आप इतना ध्यान लगाते हैं फिर भी आपको क्वेश्चन के कॉन्टेस्ट में जवाब देना नहीं आ पा रहा सर, इतना भी नहीं सीख पाए अभी तक।
ओके सॉरी इसके लिए।
आपका क्वेश्चन आपने कहा कि जीवन क्या है, बताए ना आपने क्या समझा ध्यान लगा कि जीवन क्या है,
हम्म। जीवन यही तो बोल रहा हूँ ना, जीवन एक ये अस्तित्व की कृपा है या कि हमारा प्रसाद के स्वरूप है अस्तित्व में हम आए।
क्या होता है, क्या होता है अस्तित्व की कृपा, क्या होता है?
कृपा ब्लेसिंग तो है ना, आप अभी श्वास ले रहे हैं, ब्लेसिंग नहीं है?
बिल्कुल नहीं है ब्लेसिंग, इसमें ब्लेसिंग कहाँ है?
सुनिए, जब मैं बाहर निकलता हूँ, थोड़ा-सा धूप लगती है, आहा!
हुँ। हुँ। हुँ।
कित कितनी प्यारी धूप है। मैं मैं इसको कोई नाम नहीं, ईश्वर बोले ना बोले, फ़र्क नहीं पड़ता। आप बोलते हैं, हाँ, ये प्रकृति का है, क्या फ़र्क पड़ता है, इसका तो काम ही है। ये अपने देखने की देखने की नज़रिया है ना।
बिल्कुल नहीं सर, कहाँ धूप धूप नहीं, नहीं, धूप कहाँ प्यारी होती है सर? आप 2 घंटे धूप में खड़े होके रहिए, फिर पता चल जाएगा धूप प्यारी है कि नहीं।
हाँ, शायद आप भारत में रहते हैं इसलिए मैं यूरोप में रहता हूँ, इधर तो प्यारी होती है।
हाँ, तो आप भारत में आके रह लीजिए ना, 2 घंटे देर रहिए धूप में खड़े होके, पता चल जाएगा धूप प्यारी होती है कि नहीं होती।
तो फिर अरे सर जी, उधर धूप प्यारी नहीं है तो छाँव में रहिए फिर। छाँव में रहते हुए करिए कि आहा!
अरे, तो फिर ब्लेसिंग कहाँ गई आपकी?
कितना प्यारी छाँव।
अभी तो आप ब्लेसिंग बता रहे थे ना।
यही तो सब ब्लेसिंग है ना, मेरे देखने की नज़रिया है, मुझे सब चीज़ ब्लेसिंग लगता है।
कहाँ है ब्लेसिंग? यहाँ भारत में तो ब्लेसिंग नहीं है धूप, बिल्कुल भी धूप ब्लेसिंग नहीं है।
धूप ब्लेसिंग नहीं है तो छाँव ब्लेसिंग है ना फिर।
धूप इज़ अ प्रॉब्लम। नहीं तो फिर अभी तो आप धूप का जो आप धूप अरे आप सर आप बार-बार एग्ज़ाम्पल क्यों बदल रहे हैं अपने?
फिर नदी में जाके आप स स्विमिंग करें।
एग्ज़ाम्पल बदलेंगे तो आपकी बात बदल जाएगी ना।
एग्ज़ाम्पल नहीं सर, एग्ज़ाम्पल
जीवन क्या है अब आपने क्या समझा? अच्छा ध्यान लगा के क्या समझा?
अभी क्या है, किसी जगह पे रात हो रही है, किसी जगह पे दिन हो रही है।
देखिए, मैंने आपसे बड़ा सिंपल क्वेश्चन पूछा कि ध्यान लगा के आखिर आपने क्या हासिल किया अपने जीवन में?
ध्यान लगा के मेरे जीवन में प्रेम बढ़ गई, ध्यान लगाने के बाद मेरे कलीग के साथ कभी भी मनमुटाव नहीं हुई, दूसरा गुस्सा होता है तो मैं गुस्से को देख सकता हूँ, दूसरा बंदा एकदम से गुस्सा होता है, कभी होता है ना काम करते वक़्त साथ में दोस्त इधर-उधर हो जाते हैं।
हुँ। हुँ। बिल्कुल, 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 बिल्कुल। हुँ, हुँ।
मैंने मैंने स इतना सीखा है कि ध्यान से कि दृष्टा भाव मतलब जो भी चीज़ हो रहा है, जो भी चीज़ घटित हो रही है, उस चीज़ को मैं सिर्फ़ अंदर से हर वक़्त हर वक़्त देख सकता हूँ।
हुँ। हुँ। हुँ।
ये बहुत बड़ी बदलाव है।
अच्छा, मतलब आप कोई रिएक्शन नहीं देते। अगर आपको कोई 2 चाँटे मार के जाए तो आप कोई रिएक्शन नहीं देते। कोई आपका सामान छुड़ा के चला जाए तो आप कोई रिएक्शन नहीं देते, ये दृष्टा भाव है आपका।
आप समझे नहीं। नहीं, नहीं, आप समझे नहीं। नहीं, नहीं, इसको दृष्टा भाव नहीं कहते, दृष्टा भाव है ये है कि आपकी जो सब चीज़ जो इमोशन जो फ्लक्चुएशन हो रही है, सब चीज़ जो भी हो रहा है, वो सब चीज़ को अंदर से आप हर वक़्त देखते हैं।
तो हुँ।
पहले क्या था कि हम
उससे क्या हासिल होगा देख उससे क्या हासिल होगा देखने से?
उससे क्या होता है कि आप कभी भी एक अ, जो बड़ी गलती कभी भी नहीं करते। जैसे लोग क्या करते हैं, ज़्यादातर आपने जेल में जाके जे जेल में क्या करते हैं लोग ज़्यादातर जो क्राइम करते हैं, वो बोलते हैं कि हमने करना ही नहीं था।
बड़ी गलती क्या नहीं, नहीं, बड़ी गलती क्या होती है?
अचानक क्या हो गया कि अ, क्रोध हम पर हावी हो गया और कुछ चीज़ इमोशन हावी हो गए और हमने कर लिया। जो भी रेप करते हैं, वो सब सब बंदे एकदम से खराब नहीं होते।
अच्छा, अच्छा। तो मतलब मतलब अगर अ, नहीं, नहीं, सुनिए, सुनिए मतलब अगर आपके कोई हाथ-पैर काट देगा तो आप उसका कोई प्रत्युत्तर नहीं देंगे।
प्रत्युत्तर क्यों नहीं दूँगा? प्रत्युत्तर देना पड़ेगा, कानून के हिसाब से अगाडि चलना पड़ेगा।
तो गुस्सा आएगी ना आपको? नहीं, नहीं, कोई अगर आप में दो दो चाँटे मारेगा तो आपको गुस्सा आएगी कि नहीं आएगी?
आपने इसलिए तो अब फिर इधर जाऊँ तो ल बहुत लंबा बात हो जाएगी। मेरे पास अभी मैंने इधर काम भी करना है, थोड़ी-सी मैं
अल्टीमेटली बात ये है कि आपने ध्यान लगाकर कुछ भी हासिल नहीं किया। You have just wasted your life. आप जो भी मुझे बता रहे हैं ना, वो बड़ी कॉमन सेंस की बातें हैं, सबको पता होती हैं। छोटे बच्चे भी जानते हैं कि गुस्सा नहीं होना, दूसरों के साथ हिंसा नहीं करना, लड़ाई नहीं करना, नहीं तो जेल चले जाओगे, पुलिस पकड़ लेगी।
हाँ, नहीं, नहीं, नहीं। इस
These are the common civil sense.
इसके लिए ध्यान लगाकर दो घंटे खराब करने की कोई जरूरत नहीं है sir, you have wasted your life.
ओके सर, आ, आगे आगे बताऊं, आगे बताऊं फिर आप?
नहीं, जरूरत नहीं है सर। मेरा, मेरे, आ, आप क्या बताएंगे, आपको कुछ पता ही नहीं है ना सर, आप बताएंगे क्या?
हाँ ठीक है, मैंने
आप जो कॉमन सेंस की बातें कर रहे हैं वो तो मुझे बचपन से पता है ना।
ये तो आप आप लोग आम मानस के लिए बोला है ना, आम मनुष्य जो बोलता है कि क्या फायदा है, आपने फायदे के हिसाब से सोचा है ना।
आप, आपको दो घंटे ध्यान, आपको दो घंटे ध्यान लगाना पड़ा ये जानने के लिए कि क्राइम नहीं करना चाहिए, गुस्सा नहीं करना चाहिए, प्रेम होना चाहिए।
नहीं नहीं मैंने, अरे सर
दो दो घंटे ध्यान लगाकर ये बेवकूफी की चीजें हासिल की आपने, ये तो हर बच्चे को पता है ना।
मेरी मेरी पूरी बात आपने सुनी नहीं। जब समय होता है दो घंटे लगाता हूँ, समय नहीं होता तो मैं
मैं पूरी बात आपकी सुन चुका हूँ। आपने सिर्फ दो दो घंटे अपने जीवन के खराब किए ध्यान लगाकर और ये समझा कि प्रेम करो, गुस्सा मत करो। सर ये तो बचपन में स्कूल में सिखाते हैं ना, स्कूल में नहीं गए आप?
नहीं नहीं सर, सर जी थोड़े से,
आप स्कूल गए थे कि नहीं? आप स्कूल गए थे कि नहीं?
हाँ जी ये सिखाते हैं, सिखाते हैं, सब सिखाते हैं।
सिखाते हैं ना स्कूल में प्रेम करना सिखाते हैं कि नहीं, ये बताएं।
नहीं होता है ना, सिखाते हैं, नहीं होता है, क्यों नहीं होता?
अच्छा, आपके स्कूल में नहीं सिखाया प्रेम करना?
हमार
हमारे स्कूल में तो सिखाया था ना, सबके साथ प्रेम करना, दोस्ती करना, प्यार मोहब्बत से रहना, लड़ाई नहीं करना, कानून नहीं तोड़ना, हिंसा नहीं करना, मारपीट नहीं करना, जेल नहीं जाना, ये हमारे स्कूल में सिखाया था। आपके स्कूल में नहीं सिखाया?
उसके आगे की मैं बात कर रहा हूँ। ये ये भी बे- ये बेसिक बेसिक इसमें फायदा होता है।
उससे आगे क्या है?
उसके आगे के कि आपको
तो इसमें दो दो घंटे ध्यान लगाने की क्या जरूरत है? इसमें दो घंटे ध्यान लगा के समय खराब करने की जरूरत क्या है?
सर सिर्फ ध्यान लगाने की, सिर्फ दो घंटे की बात नहीं कर रहा हूँ। जब आपको समय होता है सब चीज बैलेंस करने के बाद बैठ सकते हो तो बैठे, अगर नहीं बैठ सकते तो आप काम करते वक्त
जो सब कुछ बैलेंस ही कर लिया तो ध्यान लगाने की, अरे सब कुछ बैलेंस ही कर लिया तो ध्यान लगाने की जरूरत क्या है?
उसमें क्या है कि आपको एक्सट्रीम किस्म की, एक किस्म की एक्सटेसी, एक इतना आनंद आता है कि वो कहीं नहीं मिला ना। मैंने क्या बोला, आम्स्टर्डम में मैंने एक बार वो भी ट्राई किया था गांजा, वो वो पहले क्या था, क्या उनका नाम क्या था, हाँ, अमित जी, उन्होंने बोला था कि कभी गांजा पिए हैं? मैंने आम्स्टर्डम में हम घूमने के लिए गए थे पाँच दिन तक, मैंने चौथे दिन तक मेरे दोस्त सब लगा रहे थे, मैंने
हम्म हम्म।
मनाली का पियो भाई, मनाली का,
नहीं
तो आप
नहीं अभी जरूरत नहीं है
फिर पता चल जाए।
मतलब अं, अंदर अंदर से बड़े
ना।
गलत जगह का पीते हो।
डिस अनहैप्पी हो। क्यों क्यों अ, सर मैं ये पूछ रहा हूँ, आप अंदर से बड़े अनहैप्पी रहते हो इसलिए हैप्पी हैप्पीनेस तलाशते रहते हो।
नहीं सर जी मैंने ये बोला है ठीक है, आपको क- कुछ भी नहीं करते हुए हैप्पी हो रहे हो तो ठीक है ना, अच्छी बात है, आपको करने की जरूरत नहीं है।
हम्म। आप अनहैप्पी रहते हो ना अंदर से, इसीलिए ध्यान लगाते हो।
मैं हाँ, मैं सं- संतुष्ट नहीं था जीवन से, तो मैं अभी बहुत आनंदित होता हूँ।
क्यों संतुष्ट नहीं थे? तो वही तो मैं पूछ रहा हूँ, क्यों संतुष्ट नहीं थे आप अपने जीवन से?
मुझे ऐसा लगा कि संसार की सब चीज मिलते हुए भी कुछ कुछ न कुछ खाली रहती है, है ना? जो जो स्वयं में डूब डूबने की कला जिसको ध्यान बोलते हैं।
अच्छा अच्छा। हम्म। हम्म हम्म।
तब आप आप
नहीं, ध्यान लग, ध्यान लगाने से वो क्या कैसे मिल जाएगी ये चीज जो चीज आपके पास नहीं है?
नहीं, बाहर की चीज के लिए तो आपको क- परिश्रम करना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा। आपको ध्यान करने से गाड़ी नहीं मिलेगी, ध्यान करने से नहीं नहीं,
फिर ध्यान लगा के समय खराब करने से क्या होगा सर? ध्यान लगा के समय खराब करने से क्या होगा?
अभी आपको ये पता होना चाहिए कि अभी अभी पश्चिम अब आपसे बहुत लंबी बहस हो जाएगी फिर इसमें बात करूं, ध्यान करने से नहीं।
असलियत में you don't have answers, you don't have answers.
अब
आपके पास ध्यान लगाने का एक अप्रोप्रिएट रीजन भी नहीं है। और जो रीजन आपने मुझे बताए, प्रेम, दया, करुणा, ये छोटे बच्चों को स्कूल में पता होता है, बिल्कुल छोटे बच्चों को पता होता है।
मैंने जो आनंद जो आनंद ध्यान,
और जो जेल के कैदियों का आप एग्जाम्पल दे रहे थे ना, वो छोटी सी बातें बचपन में स्कूल में सिखाई जाती हैं, और जो लोग उन्हें फॉलो नहीं करते वो जेल चले जाते हैं।
फिर क्यों क्यों उन्होंने पालन नहीं किया?
ठीक,
सर क्यों पालन नहीं किया फिर उन्होंने?
क्यों पालन नहीं किया उन्होंने?
क्यों नहीं करते?
सर करना था ना उन्हें नहीं तो उसमें ध्यान लगाने से नहीं नहीं ध्यान लगाने से क्या, अरे ध्यान लगाने से इसका कोई संबंध ही नहीं है ना।
क्योंकि इ- इमोस- इमोशन में कंट्रोल नहीं होता है ना, बताने से नहीं होता है ना। नहीं, नहीं, नहीं।
जेल में कई सारे कैदी हैं, ध्यान लगाते हैं, बाहर आके फिर क्राइम करते हैं।
संबंध है। हम्म, नहीं नहीं नहीं, उन्होंने नहीं लगाया ना।
बाबा लोग ध्यान लगाते हैं, क्राइम करते हैं।
अरे बाबा लोग कुछ ज्यादा 95% बाबा लोग को पता ही नहीं है ना
हम्म।
नहीं तो आप ये कहना चाह रहे हो क्या अ, अ, अर्जुन भाई की जो ध्यान नहीं लगाता वो क्राइम करता है?
ध्यान क्या है।
हाँ वो देख लीजिए सर, <laughs> लॉजिक देखिए आदमी का।
ऐ- ऐसा तो नहीं बोल रहा हूँ।
आप तो यही बोल रहे हो भाई कि जो ध्यान नहीं लगाता वो क्राइम करता है।
नहीं, इससे पहले मैंने थोड़ा सा पहले एक अ, ये दूसरे सर को मैंने ये बोला है, अगर आपको ए- एकदम से बैलेंस में हो, सुखी हो, आनंदित हो, संतुष्टि संतुष्ट हो तो ठीक है।
अच्छा पिछली बार, अच्छा सुनो अ, अर्जुन भाई, चलो अब ये हम भी स्ट्रीम एंड कर रहे हैं, एक लास्ट क्वेश्चन पूछ लेता हूँ। पिछली बार कब फैले थे?
हम्म।
कितना दिन पहले?
<laughs> सु- सुनिए जी, पहली बात उनकी उनकी मैं थोड़ा सा जवाब देना चाहता हूँ। उन्होंने बोला कि ये बेकार की चीजें बेकार की चीज, लोग डिस्को में जाते हैं बेकार नहीं बोलते, लोग इतनी बेकार की चीज में खर्च करते हैं, पैसा खर्च करते हैं, करते उसको बेकार नहीं बोलते हैं।
भाई नाचने जाते हैं, मजा मारने जाते हैं भाई।
तो म- मजा मारते हैं, मजा मारते हैं।
हम्म, उसे हरामखोरी कहते हैं, उसे हरामखोरी कहते हैं, उसे हरामखोरी कहते हैं।
नहीं नहीं, कौन कहता है आरामखोरी? उनकी अपनी जिंदगी फ्रीडम है यूरोप में।
हाँ, डिस्को में जाना, मजे मारना, गांजा पीना हरामखोरी कहलाता है।
ये आपकी न, आपकी नजर हो सकती है ना। ये ये
हाँ हाँ बिल्कुल, हमारी इंडिया में ऐसा ही होता है, हमारी नजर में ऐसा ही है।
हम्म, यहाँ तो गांजा।
जो आदमी समय खराब करता है, जो देश के लिए कोई उपयोगी योगदान नहीं दे पा रहा और जो देश के संसाधनों को खा रहा है और हरामखोरी कर रहा है, वो समाज के लिए कलंक है। आप जैसे लोग, ध्यान लगाने वाले लोग समाज के लिए कलंक हैं। इस समाज के मजदूर किसान लोग, सुनिए सुनिए एक मिनट सुन लीजिए, सुनिए सुनिए एक मिनट सुन लीजिए।
आपने सर आप आप क्यों ये ये नहीं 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 नहीं, आपने गलत बोला है।
इस इस समाज, आप आप जैसे लोगों को खिलाने के लिए किसान 24-24 घंटे खेतों में काम करते हैं, अनाज उगाते हैं, अपना खून पसीना बहाते हैं, तब आप जैसे लोग खाते पीते पड़े रहते हो और 24 घंटे ध्यान लगाकर मदमस्त होके गांजा पी के ऐश करते रहते हो।
हम टैक्स देते हैं ना सर, हम फोर्टी परसेंट टैक्स देते हैं। चौबीस घंटे नहीं लगाते हैं, गलत बोल रहे हैं आप, आप अपना स्ट्रीम में अपनी तरफ से बोल के नहीं चाहिए सर। मैंने क्या बोला है, मैं forty percent tax देता हूँ।
okay okay, sorry सॉरी, दो घंटे, दो घंटे लगा, सॉरी सॉरी, मैं करेक्ट कर लेता हूँ, दो घंटे लगाते हो ना साल में, महीने में तीस, महीने में तीस घंटे लगाते हो।
मेरा मैंने बोला ना, मैंने ये नहीं बोला हर हर रोज लगाता हूँ, जब मेरे पास समय होता है मैं दूसरी चीज, दूसरी हॉबी की बात होती है, दूसरे लोग आपको को- होता है कोई सिंगिंग में मजा आता है, मजा करे ना सिंगिंग, किसी को गाना बजाने में होता है, किसी को बाहर घूमने में होता है,
नहीं मजा मजा, अरे सिंगिंग एक अलग चीज होती है भाई, सिंगिंग डांसिंग वो अलग चीज होती है, ध्यान लगाना टोटली समय खराब करना है ना, ये केवल एक प्लेसिबो इफेक्ट है।
किसी को किसी को लग सकता है आप आप भी ये स्ट्रीम में बैठ के बे- बेकार में टाइम खर्च कर रहे हैं, लग सकता है ना किसी को।
हाँ
आपकी नजर में क्या लग रहा है कि आप किसी को जो जानते हो वही चीज बांट रहे हो, है कि नहीं?
हाँ से ऐसा
ये भी तो आपको एक थोड़ी आप धान पैदा कर रहे हैं अभी बैठ के।
नहीं नहीं, ऐसा आपको ऐसा क्यों लगा कि हम यहाँ पे बेकार में टाइम खराब कर रहे हैं?
नहीं मगर नहीं मगर हम लोग को फैलने के लिए थोड़ी ना कर रहे हैं मॉरल सर ऐसे।
वैसे हमारी स्ट्रीम हमारे मैं वही वही मुद्दा है
अक्षर
कौन आप
ना।
ब्रह्म के लिए थोड़ी ना कर रहे हैं हम लोग।
क्या फायदा हो रहा है? आ, आप आप लोग इधर बैठ के सिर्फ नकारात्मक अ, बात ही करते हैं कि क्या फायदा हो रहा है इससे?
ओ माय गॉड, नकारात्मक, अच्छा अ, जातिवाद के विरुद्ध बात कर, अब आया, अब निकला ब्राह्मण बाहर निकला, बहुत बढ़िया, अब आया।
अरे गजब! <laughs> अब अब निकला। पिछली बार आई।
हाँ सर, अमित सर अब बाहर आया, देखो असली। क्यों भाई, जातिवाद के विरुद्ध बात करना नकारात्मक बात करना होता है क्यों भाई?
हाँ।
मैंने इसलिए बोला कि आपने क्या बोला, मैं अपनी जिंदगी जी रहा हूँ, आपने क्या बोला फ्री का खा रहा है, मैं फ्री का नहीं खा रहा हूँ ना।
हम नहीं नहीं, हम लोग तो यहाँ जातिवाद के विरुद्ध बात कर रहे हैं ना, आप क्या जातिवाद के समर्थक हो? Do you support casteism?
ये ये तो बच ये ये बचकानी बातें हैं जी, क्यों क्यों सपोर्ट करूँगा मैं?
क्यों क्यों क्यों? अभी तो आपने बोला हम लोग यहाँ पे समय खराब कर रहे हैं और हम लोग यहाँ पे नकारात्मक बातें कर रहे हैं, तो हम तो जातिवाद के विरुद्ध बात करते हैं। क्या आप जातिवाद के समर्थक हैं?
नहीं, आपने बोला ना ख- खेती बाती नहीं कर रहे हो, आपने भी तो अभी धान मकई तो नहीं उगाया है ना अभी बैठ के।
हाँ तो बिल्कुल आप समय खराब कर रहे हो ना, बिल्कुल समय खराब कर रहे हो। भारत देश में 80 करोड़ लोग गरीबी रेखा से नीचे जी रहे हैं, उनका जीवन बहुत मुश्किल है, और आप जैसे लोग अध्यात्म का चूर्ण बेच रहे हो और इस देश के लोगों को
आप
और ये सब ना मॉरल टीचर सर, ब्राह्मणवादी कॉन्सेप्ट है ये सब, कठोपनिषद और अक्षर ब्रह्म ये सब, इसी के नाम पे शोषण हुआ है।
बता रहे हो कि ये सब करके समाज खराब करो। हम्म। हम्म। हाँ बिल्कुल सही है।
कौन सा शोषण है अमित सर? मैंने क्या बोला है? अपना काम करो, अपना जिम्मेवारी पूरा करो, पूरा करने के बाद आप आप
ओहो! ओ भाई, जिस कॉन्सेप्ट को आप मान रहे हो वो एक वो एक ब्राह्मणवादी कॉन्सेप्ट है, ब्राह्मणवाद की म- की देन है ये सारी चीजें, उसी के नाम पे इस देश के दलितों का, स्त्रियों का शोषण किया गया है। आप कहाँ लगे पड़े हो?
सुनिए सुनिए, कोई भी चीज आपको फायदा होता है लेने की सलीका होना चाहिए ना। आप कोबरा की जो जहर से भी आप दवाई बना सकते हो,
अरे भाई ओहो!
अरे
है ना?
तो पी जाओ कोबरा का जहर, जाओ भाई पी के दिखाओ फिर आप।
रहने दो यार, फालतू बात। समय खराब कर रहे हो, देश के संसाधन बर्बाद कर रहे हो, और भांग गांजा पी के ऐश पड़े हुए हो, बेवकूफी में समय खराब कर रहे हो।
कौन पीता है गांजा? यही तो मैं बोल रहा हूँ ना, कोई आप कितनी गांजा पीते हैं लोग?
हम्म।
ये ज- अच्छी तरह से ध्यान करने के बाद सबसे बड़ी फायदा ये होता है कि आपको कोई भी नशा करने की जरूरत नहीं रहती।
ये ओशो के भक्त सब गंजेड़ी होते हैं।
ओशो खुद ही नशा करता था भाई।
उन्होंने करता होगा, मुझे जरूरत नहीं पड़ी, मेरे जो जो प्रैक्टिस करते हैं उनके लिए जरूरत नहीं पड़ रही है।
अरे तुमने
मतलब जिससे सीख के आए हो तो वो तो मतलब खुद ही ब- ये बात को बोला है कि हम तो खूब गांजा मारे हैं। लाफिंग गैस का एडिक्शन था ओशो को, ये पता है? ओरेगॉन जब पहुंचा तो ला, जो लाफिंग गैस होती है ना डेंटिस्ट लोगों के पास में, एडिक्ट था वो।
मैंने कुछ ओशो मैं कुछ ओशो को पढ़ा, इसका मतलब ये नहीं कि ओशो को फॉलो, मैं फॉलोअर किसी का नहीं हूँ, आप समझे नहीं।
ये जितना ज्ञान आप अभी पेल रहे हो ना, ये आपका बिल्कुल भी नहीं है, आपका कोई एक्सपीरियंस नहीं है, रियल वर्ल्ड की ये सब बातें नहीं है। रियल वर्ल्ड में मॉरल टीचर सर ने सही कहा है, जद्दोजहद चल रही है रोटी के लिए, ये एलिटिस्ट आइडिया है जितने आप ये सब बातें कर रहे हो, ये ब्राह्मणवादी सिस्टम की देन है।
तो तो सर सु- सुनिए जी, इतना ज्यादा ड्रग्स चल रहा है दुनिया में।
सुन लीजिए, सुन लीजिए भैया, यहाँ पे लोगों के साथ में जातिवाद चल रहा है, आप बोल रहे हो बैठ के ध्यान करो दो घंटा।
हम्म, आपका बहुत
दलित की जो लड़कियां, एक मिनट नीचे बैठो, दलित की लड़कियों को मारा जा रहा है, उनके साथ में बलात्कार किया जा रहा है, ये भैया आके बता रहे हैं ध्यान करो, और हमको बोल रहे हैं कि तुम लोग ठीक काम नहीं कर रहे हो, नकारात्मक हो।
नहीं, उन्होंने बोला ना मैं किसानों की खाना खा रहा हूँ ऐसे करके, इसलिए जवाब दिया था उनको।
और सबसे बड़ी परेशानी अमित सर, ये ये जस्टिफाई ये जस्टिफाई नहीं कर पा रहे ना, ये जस्टिफाई नहीं कर पा रहे कि इन्होंने ध्यान से क्या हासिल किया। ये कह रहे हैं ये प्रेम प्रेम हासिल किया, शांति हासिल की।
और आप सुने,
यार ये तो बचकानी बातें हैं, स्कूल में बच्चों को सिखाई जाती है ना, ध्यान करने की जरूरत ही नहीं है ना।
यही तो मैं बोल रहा हूँ ना सर, यही इमोशन।
देर इज ध्यान करने की जरूरत ही नहीं है इस सब के लिए भाई, ये तो कॉमन सेंस की बातें हैं।
आज आज सुनिए जी, आप भारत में रहते हैं, आपने जो जातिवाद की बात किया है जरूरत है उसकी भी जरूरत।
चलो भाई अर्जुन यार, अर्जुन भाई नेक्स्ट टाइम जाओ फैलो भाई, आप फैल जाओ यार जाके।
गंजेड़ियों की अलग ही दुनिया है सर,
अरे यार ये कैसे है, कैसे लोग हैं बताइए।
अलग दुनिया।